दोस्तों नमस्कार, मैं Ajay Kumar Verma S and ABC. आज का वीडियो दोस्तों बहुत सारे लोगों का कमेंट था और काफ़ी मेरे दोस्तों ने कमेंट में ये पूछा कि अजय भाई अपना जो आपका इस बार IB का जो आपका लाट उठा था उसका वीडियो बनाइए। तो दोस्तों आज मैंने सोचा कि क्यों ना दोस्तों को वो चीज़ बता दिया जाए जो मेरा प्रॉफिट हुआ था और कितना बर्ड था, कितने रुपए में हमारी बुक गई थी और क्या हमारा मतलब सारी चीज़ें दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों तक पहुंचाने वाला हूं। और मैं बता देना चाह रहा हूं दोस्तों कि अभी कुछ समस्याएं हैं जो कि हावी हो रही हैं धीरे धीरे। अभी मेरे पास एक इंदौर और एक भोपाल, इन दो जगहों से फ़ोन आया दोस्तों। दोनों जगहों पे एक ही प्रॉब्लम है जो कि बर्ड के अंदर दोस्तों वायरल आ चुका है, वायरल की समस्या आ गई है। हाँ, ये बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं है पर आ चुकी है दोस्तों। तो इससे बचाव के लिए आप लोग सतर्क रहें और समय रहते इसका इलाज कर लें दोस्तों, क्योंकि वायरल एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है। इसमें इसकी कुछ कंडीशंस हैं दोस्तों। चलिए खैर इसको मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। अब वो चीज़ है दोस्तों कि आप लोग सतर्क रहें। बाकी जो मेरा मेन टॉपिक है कि आज मैं अपना प्रॉफिट कितना हुआ था पिछले लाट में उसको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो फार्म कोड है वो है D seven three eight, D seven three eight. मेरा पूरा नाम है अजय कुमार वर्मा। और दोस्तों आईडी इसमें आप देख सकते हैं कि ऊपर में आईडी भी है और फिर डेट है दोस्तों ग्यारह जीरो वन और 2022 टू उन्नीस दो हज़ार बाईस। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज़ें हो गई। अब मैं डायरेक्ट डिटेल पे आता हूँ। तो जो हमारा बर्ड था दोस्तों, जो हमारे फार्म के अंदर बर्ड का प्लेसमेंट हुआ था वो हुआ था 2280 बर्ड का। ठीक है, मोर्टेलिटी जो हुई थी दोस्तों, मोर्टेलिटी और बीक मिला करके दोस्तों ये था हमारे पास 119 बर्ड। और जो हमारा बर्ड लिफ्टिंग हुआ था दोस्तों, यानी जो हमारा लिफ्टिंग हुआ था वो था इक्कीस सौ इकसठ बर्ड। बर्ड का जो बॉडी वेट केजी में आया था दोस्तों वो आया था पैंतालीस सौ बावन किलो, पैंतालीस सौ बावन किलो पॉइंट पचास, पाँच सौ ग्राम, ठीक है, यानी पैंतालीस कुंटल बावन किलो पाँच सौ ग्राम, ठीक है दोस्तों, मेरा वज़न आया था। और फ़ीड जो हमारा लगा था वो लगा था छिहत्तर सौ बीस के जी, छिहत्तर सौ बीस के जी हमारा फ़ीड कंजप्शन किया था हमारे बर्ड ने। और जो हमारा लोट का ग्रेड है दोस्तों वो है ए, आप देख सकते हैं कि वो है ए ग्रेड। अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों कि मेरा जो मोर्टेलिटी परसेंटेज था वो था 5.219। जो हमारा मोर्टेलिटी परसेंटेज था दोस्तों वो था 5.219, ये हमारा मोर्टेलिटी परसेंटेज था। एवरेज बॉडी वेट जो हमारा बर्ड इस बार पिछली लाट में लिफ्टिंग हुआ था वो 2.107 ग्राम, 2.107 ग्राम मतलब 2100 ग्राम प्लस में लिफ्टिंग हुआ था दोस्तों। और हमें जो <clears throat> पर केजी प्रॉफिट हुआ था दोस्तों वो हुआ था नौ रुपये बाईस पैसे, बीस पैसे। यहाँ पे देख सकते हैं फार्मर प्रॉफिट केजी में, यानी कितने रुपए केजी फार्मर को प्रॉफिट हुआ है वो हमारा हुआ था नौ रुपये बीस के जी, नौ नाइन पॉइंट ट्वेंटी रुपये पर केजी के हिसाब से हमारा प्रॉफिट हुआ था। अब मैं आगे आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों चिक्स का जो, हमारे चिक्स का जो कास्ट हुआ है और एडमिन पच्चीस रुपये में दोस्तों हमारा चिक्स लगा है, कंपनी ने लगाया था, पच्चीस रुपये का चिक्स होता था कंपनी का। फीड जो लगाया है कंपनी ने चालीस रुपये पर केजी है दोस्तों। मेडिसिन जो हमारा एक्चुअल मेडिसिन लगाया है वो आठ सौ नब्बे रुपये है। एडमिन जो लगाया है वो है तीन रुपये। इस तरह से दोस्तों ये आप टोटली एक साइड में करके दिखाया गया है दोस्तों, आप देख सकते हैं कि टोटल अमाउंट जो है वो पूरा एक साइड में कैलकुलेट किया गया है। और फिर इसके बाद में इसमें दिखाया गया है प्रोडक्शन कास्ट पर केजी। तो हमारा प्रोडक्शन कास्ट पर केजी आया था दोस्तों इक्यासी रुपये वन सेवन, इक्यासी पॉइंट यानी eighty one point one seven हमारा पर केजी का कॉस्ट आया था। अब मैं आगे आपको दिखाना चाहूँगा दोस्तों कि आप जो ग्रोविंग चार्ज डिटेल में आप देखिएगा, ये लास्ट वाले में है।
इसमें आप लास्ट में यहाँ पे देख सकते हैं कि इकतालीस हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये आ रहा है हमारा। ठीक है, इकतालीस हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये। तो जब हम लास्ट में देखेंगे दोस्तों, जो नेट ग्रोविंग चार्ज होता है, एकदम लास्ट में आप देखिएगा तो है इकतालीस हज़ार आठ सौ अट्ठासी पॉइंट सेवन फोर। ये है ग्रोविंग चार्ज। और इसके बाद में हमें जो पे किया गया, यानी जो कंपनी के द्वारा हमको दिया गया दोस्तों, वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि टोटल अमाउंट वो है इकतालीस हज़ार एक सौ सत्ताईस रुपये। बाईस सौ बर्ड में दोस्तों, बाईस सौ अस्सी बर्ड में जो कंपनी ने हमें दिया, वो दिया इकतालीस हज़ार एक सौ सत्ताईस रुपये। बहुत सारे लोग ये भी पूछ सकते हैं कि सर इक्कीस सौ बर्ड, बाईस सौ अस्सी बर्ड में आपको इतना ही कैसे मिला? तो इसका मुख्य कारण जो है दोस्तों, होता है ये कि ये जो आपका ग्रोविंग चार्ज यानी प्रोडक्शन कास्ट जो है दोस्तों, अगर प्रोडक्शन कास्ट आपका घट जाएगा, जैसे कि मान लीजिए कंपनी ने जो निर्धारित किया है कि इक्यासी रुपये कुछ पैसे, मतलब अगर इक्यासी रुपये से आपका प्रोडक्शन कास्ट जितना नीचे घटता जाएगा उतना ही समझ लीजिए आपका प्रॉफिट होने वाला है। अब वो आगे जो मैं कुंवर बहादुर जी का बताया, उसके साथ में बहुत सारे लोगों का मैंने बताया है, ये परफॉर्मेंस का स्टेटमेंट जो आपको दिखाया है और वीडियो बनाया है, उसमें आपने देखा होगा दोस्तों कि उन लोगों का जो ग्रोविंग चार्ज है यानी प्रोडक्शन कास्ट है दोस्तों, वो किसी का इकहत्तर रुपये का आ रहा है तो किसी का तिहत्तर रुपये आ रहा है। तो जितना आपका ये प्रोडक्शन कास्ट घटेगा दोस्तों, उतना ही ज़्यादा किसान भाइयों को प्रॉफिट होने वाला है। यहाँ पे समझने वाली बात यह है दोस्तों कि जैसे मान लीजिए कि आपके फार्म में किसी प्रकार की बीमारी ना आने पाए। लास्ट में एक्चुअली क्या हुआ दोस्तों कि जब मेरे घर में शादी थी उसी पीरियड में, और तीन दिन बर्ड जो है शादी के चलते थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया, सही समय पे ना तो दाना लग पाया ना पानी लगा पाए, कोई कोई बंदा फ्री नहीं था, वो जो यहाँ बंदा रहता है वो भी घर पे ही था। इसके कारण से थोड़ा सा मतलब जो हमारा ग्रोविंग चार्ज था, यानी उस टाइम पे बर्ड हमारा बैक कर गया दोस्तों, जिसकी वजह से ऐसा हो जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को जब बर्ड डालते हैं तो ये मान के चलिए कि हमें एक दिन से ले करके और पूरा फाइनली जब तक हमारा लिफ्टिंग नहीं हो जाता है, तब तक आपको विशेष रूप से ध्यान देना है कि ऐसा नहीं है दोस्तों कि यानी बहुत सारे किसान भाई क्या सोचते हैं कि पहले सप्ताह में मेहनत करेंगे, सेकंड सप्ताह में मेहनत करेंगे, इसके बाद में अपना चलता रहेगा। चलता नहीं रहेगा दोस्तों। अगर आपको एक सही और एक अच्छा लाभ कमाना है कॉन्टैक्ट बेस पे काम करके तो मैं आपको बता देना चाहूँगा दोस्तों कि आपको शुरू से लेकर के और अंत तक पूरी व्यवस्था मेंटेन रखनी होगी, वरना आपका ये मान के चलिए कि कभी-कभी ऐसा देखा गया है दोस्तों, जैसा कि मेरे साथ भी हुआ था और बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनका बत्तीस दिन तक FCR आता है सेवेंटी सेवन और सॉरी मतलब प्रोडक्शन कास्ट जो होता है दोस्तों वो होता है सेवेंटी सेवन और लास्ट के तीन दिन या चार दिन जब छत्तीसवें दिन पे लिफ्टिंग होती है और उसी बीच में वो लोग थोड़ा केयर कम करते हैं, अचानक से वो सतहत ये अपना पचहत्तर रुपया बढ़ करके एटी रुपये में पहुंच जाता है। तो ये सब होता है दोस्तों, इसको आप लोग, इसीलिए मैं बोलता हूं दोस्तों कि शुरू से लेकर के आखिरी तक जब तक कि आपके फार्म के अंदर मुर्गे हैं यानी तब तक आपको विशेष रूप से ध्यान देना होगा। बाकी दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, कल के वीडियो में और एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।